हेलो फ्रेंड, मूंग की दाल का आप हलवा और मिठाई बहुत खाए होंगे, लेकिन इस तरह से आपने लड्डू नहीं खाए होंगे। ये जितना दिखने में अच्छा लग रहा है उतना ज़्यादा खाने में स्वादिष्ट होता है। वो भी कम समय में आप बना सकते हैं, स्टोर करके भी रख सकते हैं इसको। हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, welcome to sana vlog। आज आपकी सना नई रेसिपी लाई है, चलिए रेसिपी बनाते हैं। इसको कैसे बनाना है। तो मूंग खड़ी मूंग का लड्डू बनाने के लिए हमने एक कटोरी moongdal ले लिया है खड़ी। इसको अच्छे से हमने धो लेना है, धो के इसे सुखा लेना है, इसको भिगाना नहीं है, अच्छे से इसको सुखा लेना है ताकि इसमें पानी ना रहे। अब गैस पे हमें कढ़ाई चढ़ा देना है, उसमें हम दाल ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से भूनना है, धीरे आंच पे इसको भूनना है ताकि ये जले ना। इसको कब तक भूनना है, जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। आप खुशबू से पता लग सकता है कि हमारा दाल अच्छे से भून चुका है। तो जब तक अच्छे से भुना ना हो तब तक आपको उसको भूनते रहना है। तो ये देखिए हमारा भून गया है दाल। अब हम इसको प्लेट में निकाल देंगे अलग, इसको अच्छे से ठंडा होने के लिए रख देंगे ताकि हमारा दाल अच्छे से ठंडा हो जाए। अब उसी कढ़ाई में हम घी ऐड करेंगे। घी ऐड करने के बाद अब हम इसमें कटे हुए ड्राई फ्रूट इसमें डालेंगे। तो काजू, किशमिश, बादाम इसमें डाल रहे हैं हम। तो इसको कब तक हमें फ्राई करना है, जब तक किशमिश हमारी अच्छे से फूल ना जाए। तो ये देखिए हमारा ड्राई फ्रूट अच्छे से हो गया है, ये जले ना। इसको धीरे आंच पे आपको ड्राई फ्रूट को भूनना है। एक मिक्सर जार ले लेना है, उसमें जो हमने भुना हुआ दाल था हमें इसमें ऐड कर डाल देना है। ये देखिए इसको अच्छे से आटा की तरह पीस लेना है फाइन। तो ये देखिए हमने इसको पीस लिया है, एकदम दानेदार बढ़िया पिसा हुआ है। अच्छा, अब हम कढ़ाई की तरफ चलते हैं, गैस की तरफ, और उसमें हम और घी बढ़ा के डालेंगे दो बड़े चम्मच। घी लाल हो जाए तो उसमें moongdal का जो आटा था उसमें डाल देना है। डालने के बाद फ्रेंड इसको अच्छे से भूनना है। जितना अच्छा भुनेगा फ्रेंड उतना अच्छा हमारा लड्डू बन के अच्छा तैयार होगा। इसको धीरे आंच पे भूनना है, ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करना है वरना जल जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से भून गया है। अब हमें सूखा लग रहा है तो आप इसको इसमें घी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसमें घी डाला है, हमें सूखा लग रहा है। अब इसको अच्छे से चला लेना है। लड्डू में हमें घी ज़्यादा डालना चाहिए ताकि हमारा लड्डू घी से ही बनता है। इसमें दो बड़े चम्मच हमने फ्रेश मलाई ली है, इसको भी इसमें ऐड कर देना है। इसे डालने से इसका स्वाद काफ़ी अच्छा आता है।
ये देखिए, सारा हमने मिला दिया है। अब हमारा अच्छे से मिल गया है। फ्रेंड, अब हम इसमें ड्राई फ्रूट डाल देंगे। अब हम इसमें गैस ऑफ़ कर देंगे। अब ड्राई फ्रूट डालने के बाद हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। चीनी को भी अच्छे से मिलाना है। अगर आपको सूखा लग रहा है तो आप इसमें घी और मिलाइए। हम इसमें घी और हम इसमें डालना है। इसमें थोड़ा सा इलायची पीस के डाल देना है ताकि अच्छा फ्लेवर आए। अब इसमें मैंने कलर फ्रूट डाला है। इसका कलर इससे काफ़ी अच्छा आएगा। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, सारा हमने इसमें मिला दिया है। उसको धीरे धीरे सारा करके इसमें चला देना है। तो ये देखिए, हमारा सारा मिल गया है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं थोड़ा। तो ये देखिए, हमारा मिश्रण ठंडा हो चुका है लड्डू का। अब हम इसमें ज़्यादा भी ठंडा नहीं करना है ताकि बना ना पाए। इसको अच्छे से हथेली से, उंगली से दबा के लड्डू इसको बनाना है ताकि फूटे ना। इसमें फ्रेंड पानी एकदम नहीं डालना है। अगर आप पानी डालेंगे तो हमारा लड्डू जल्दी ख़राब हो जाएगा। अगर आप ऐसे लड्डू बनाएँगे, आप महीनों स्टोर करके रख सकते हैं, एकदम ख़राब नहीं होगा, खाने में भी वैसे ही स्वाद रहेगा। इसमें घी क्वांटिटी आप बढ़ा के रखिएगा। ये देखिए, सारा लड्डू हमने बना लिया है। तो कितना अच्छा लग रहा है हमारा लड्डू। तो मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए, एकदम दानेदार, मस्त, एकदम स्वादिष्ट बन के तैयार हुआ है। तो आपको हमारे खड़े मूंग के दाल का लड्डू कैसा लगा? इंशाअल्लाह अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अब बना के अपना अनुभव हमें बताइएगा कि आपको हमारे लड्डू की रेसिपी कैसी लगी। इंशाअल्लाह अच्छी लगी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।